हेलो फ्रेंज वेलकम तो मैं चैनल आज मैं लेखे आई हूँ नेसली की मंच नच चॉकलेट आज मैं इस चॉकलेट का रिव्यू करने वाली हूँ यह मुझे काफी अच्छी लगती है चॉकलेट तो मुझे लगा क्यों ना मैं आप रोगों के साथ अपना ओपिनिन शेयर अगर आप लोगों को भी अच्छी लगती है तो कमेंट बॉक्स में ज़रू हुझे कमेंट किजिएगा तो यह इस तरह का पैकेट आता है इसका और इसमें आपको 10% extra मिलती है जब स्टार्टिंग में यह चॉकलेट आई थी तो आपको 10% extra नहीं मिलती थी और इसका जो प् 9 months manufacture date से और इसमें आपको 2 बास मिलती है एक पैक में 1 for you and 1 to share आप शेयर कर सकते भी से और जब भी आप यह चॉक्त लेते हो तो अब जो है इसे अगर इमेजेट लिखाते हो तो ठीक है अदरवाइस आप इसे जो है cool dry and hygienic प्लीस पे स्टोर करें इसकी जो nutritional value है वो पूरा यहां पे दिया है कि कितने इसमें information पूरा भी दिया वाया है energy protein carbohydrate जो भी है सब कुछ यहां पे mention किया गया है और यह Nestle India का product है और तो चलिए से पहले open करके देखते है यह देखिए यहां में यहां पे जो है दो बार्स मिलती है और इसमें जैसे कि mention है कि मंच नट्स मतलब इसमें पीनट्स है पीनट्स का जो है crunchy nuts है बहार से coated है यह चॉक्लेट पीनट्स से और इसमें लेकिन मैंने यहां एक चीज़ पढ़ी है पीनट्स तो है ही लेकिन अग कहां पे लिखा था मतलब इसमें में contain tree nuts, almond, cashew, hazelnut, pistachy यह सब चीज़े भी हो सकती है तो मतलब यह चीज़े भी है और इसमें जो नेक वेट है सॉरी मैं नेक वेट बताना भूलकि नेक रेट जो है 32 ग्रैम प्लस 3.2 ग्रैम जो 10% एक्स्रा है तो वह जो 3.2 ग्रैम एक्स आपको बताया है थोड़ा बहुत एक्स्टा हो सकता है जो hazelnut, cashew nuts, salmon वगएर वगएर और इसको तोड़के देखते है अंदर से देखे यह वेफर में है और बाहर से चॉकलेट और पीनट से कोटेड है और इसको टेस्ट कर वैसे तो मैंने काफी टाइम मतलब काफी बार ख जैसे की मैंने बोला जो इसमें पीनेट्स और चॉकलेट उसका कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा उसका जो टेस्ट है वो उभर के आ रहा है उसके जिसे चॉकलेट बहुत टेस्टी है और इसमें थोड़ा सा मतलब सॉल्टीनेस है जो अच्छा लग रहा है मतलब तो यह था आज का मेरा चॉकलेट पे रिव्यू अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक कीजेगा शेयर कीजेगा और चैनल को सब्स्ट्राइब कीजेगा तो मिलती हूं नेक्स्ट वीडियो में तिल दिन बाई